तो IRCTC के स्टॉक में देखिए दोस्तों, आज हमको करीब 25 टू 30 परसेंट का लोअर सर्किट लगता हुआ देखने को मिला और ये दोस्तों एक्सपेक्टेड भी था क्योंकि इसके पीछे के रीजंस कल के वीडियो में हमने डिस्कस किए थे, क्योंकि IRCTC जो भी टिकट यहाँ पर बुक करते हैं पर टिकट पर पैसेंजर ये कुछ कन्वीनियंस फी यहाँ पर चार्ज करते हैं। अब उस कन्वीनियंस फी पे इनको रेवेन्यू शेयरिंग करनी पड़ेगी indian railways के साथ 50-50 पोर्शन में। तो काफ़ी दोस्तों ये कि झटका था IRCTC के प्रॉफिट के लिए भी और साथ ही साथ शेयर होल्डर्स के लिए भी। तो काफ़ी दोस्तों गवर्नमेंट का ये बैड डिसीजन था I would say. अब यहाँ पर फाइनली ये जो डिसीजन था दोस्तों इसको रिवोक किया जा रहा है, उसकी वजह से आप देखिए स्टॉक के प्राइस में हमको एक शानदार रिकवरी देखने को मिल रही है। क्या है दोस्तों ये अपडेट? तो जी हाँ दोस्तों, सेक्रेटरी ऑफ डीपैम या फिर डाइपैम, आप इसको कुछ भी कह सकते हैं, department of investment and public asset management के जो सेक्रेटरी हैं उनकी तरफ से ट्विटर पे ये पोस्ट आई है कि ये जो डिसीजन है इसको अब फाइनली ये इन्होंने डिसाइड किया है कि विड्रॉ करने जा रहे हैं। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पर एक अच्छी न्यूज़ आई है IRCTC के शेयर होल्डर्स के लिए। और दोस्तों देखिए ये जो गवर्नमेंट का डिसीजन था डेफिनेटली कई सारे सोशल मीडिया हैंडल्स पे, कई सोशल मीडिया साइट्स पे इसका दोस्तों विरोध हुआ और गवर्नमेंट की आंखें खुली कि ये भैया डिसीजन आपका गलत है। फाइनली दोस्तों ये डिसीजन यहाँ पर पॉजिटिव वे में आता हुआ देखने को मिल रहा है और माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के साथ ये जो धोखा हुआ है ये दोस्तों फाइनली यहाँ पर अब एक अच्छी न्यूज़ आती हुई देखने को मिली है। लेकिन अभी भी दोस्तों यहाँ पर ये फाइनल जो है क्लैरिफिकेशन नहीं आया है, क्योंकि सेबी ने अभी भी IRCTC से पर्टिकुलरली ये क्लैरिफिकेशन मांगा है। जो ये CNBC TV 18 पे जो न्यूज़ अपीयर हुई, ये जो ट्विटर पे डिसीजन विड्रॉ का जो नोटिफिकेशन है उसके रिगार्डिंग यहाँ पर सेबी ने IRCTC से क्लैरिफिकेशन मांगा है और रिप्लाई दोस्तों अभी अवेटेड है। तो रिप्लाई आना बाकी है। फाइनल रिप्लाई जैसे ही आए दोस्तों फिर से हमको एक तेजी देखने को मिल सकती है IRCTC के स्टॉक में। लेकिन दोस्तों हमने यहाँ पर क्या लर्निंग ली उसको भी हम चर्चा करेंगे, क्या लर्निंग हमारी यहाँ पर होनी चाहिए। और मैं आपको बताऊँ दोस्तों आज यहाँ पर एक मीटिंग भी होनी है रेलवे बोर्ड के जो ऑफिशियल्स हैं और IRCTC के जो ऑफिशियल्स हैं, करीब 4 बजे दोस्तों ये मीटिंग होगी और उसमें ये जो विड्रॉल का डिसीजन है, रेवेन्यू शेयरिंग मॉडल है, यहाँ पर डिस्कस किया जाएगा। तो फाइनली उसके बाद ही दोस्तों हम यहाँ पर कुछ डिसीजन ले पाएंगे कि क्या यहाँ पर फाइनल थॉट्स निकल के सामने आते हैं। तो अभी भी दोस्तों यहाँ पर पूरा क्लैरिफिकेशन नहीं है, लेकिन हाँ काफ़ी दोस्तों पॉजिटिव अपडेट यहाँ पर ये फाइनली हमको निकलती हुई देखने को मिली है। अब यहाँ पर हमारी लर्निंग क्या है दोस्तों, लर्निंग हमको क्या मिलती है यहाँ पर? तो कभी भी, जैसे मैंने आपको बोला, हमेशा बोलता हूँ दोस्तों, कभी भी जो प्राइस है दोस्तों उसको चेज मत कीजिए। जो ये प्राइस भागते हैं अनयूजुअल रनअप होता है, चाहे मोनोपोली हो, चाहे दोस्तों मोट हो, चाहे कुछ भी हो, कभी भी अनयूजुअल रनअप होता है उसको चेज मत कीजिए, नहीं तो फंसने के चांसेस ज़्यादा हैं। रिस्क रिवॉर्ड रेशो वहाँ पर फेवरेबल बिल्कुल भी नहीं रहता है, चाहे IRCTC हो, चाहे नेस्ले हो, चाहे कुछ भी हो दोस्तों, हमको कभी भी जब शेयर भागता है ना उसके पीछे नहीं भागना है। वेट कीजिए, न्यूज़ के पीछे, न्यूज़ बेसिस पे ट्रेड मत कीजिए, इन्वेस्टमेंट मत कीजिए। अपना दोस्तों रैशनल वहाँ पर लगाइए कि हम इस पे इन्वेस्टमेंट क्यों कर रहे हैं, हमने यहाँ पर इन्वेस्टमेंट क्यों करनी है, कितने साल के लिए करनी है और हमारा यहाँ पर क्या गोल है, क्या एस्पिरेशंस है और हमारे यहाँ पर रीजंस क्या है इन्वेस्ट करने के, ये हमको हमेशा सोचना है। हमको यहाँ पर देखना है कि क्या ये जो रनअप है यहाँ पर सस्टेनेबल है या नहीं, ये सारी चीज़ें हमको देखनी है, जैसा कि हमेशा मैं आपको सिखाता हूँ। और साथ ही साथ दोस्तों हमको यहाँ पर कभी भी मोमेंटम को चेज नहीं करना है। अगर आप मोमेंटम ट्रेडर हैं तो आपको पता होना चाहिए आपका एग्जिट रूट क्या है, एग्जिट प्लान आपके पास होना चाहिए कि भैया इतना भाग गया चलिए अब एग्जिट करते हैं। लेकिन अगर आप टॉप पे जाके इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो वहाँ पर दोस्तों आपका रैशनल आपको ठीक करना पड़ेगा। तो ये है दोस्तों हमारी लर्निंग इसमें IRCTC केस में। दूसरी लर्निंग क्या है? दूसरी लर्निंग ये है कि कभी भी दोस्तों चाहे मोनोपोली हो, लेकिन अगर पीएसयू मोनोपोली है तो ये जो गवर्नमेंट कंट्रोल्ड मोनोपोली है दोस्तों आपको हमेशा ऐसे डिसीजंस के लिए तैयार रहना पड़ेगा। आज यहाँ पर इन्होंने रिवोक कर दिया, लेकिन क्या भरोसा फ्यूचर में ये वापस यहाँ पर लगा दें। डेफिनेटली प्राइसिंग पावर है, अपनी कन्वीनियंस फी को ये जो है बढ़ा देंगे, प्राइसिंग पावर इंक्रीज कर देंगे। लेकिन दोस्तों ये हमको समझना पड़ेगा कि IRCTC यहाँ पर कितना कैपेबल है डिसीजन लेने में। क्या इनका मैनेजमेंट यहाँ पर फुल 100% डिसीजन ले सकता है? नहीं। गवर्नमेंट कंट्रोल यहाँ पर दोस्तों मोनोपोली है, तो गवर्नमेंट का वहाँ पर डिसीजन, गवर्नमेंट यहाँ पर कंट्रोल करेगी जो भी डिसीजन होगा IRCTC का। यहाँ पर मैनेजमेंट के पास कोई भी डिसीजन नहीं है कुछ भी तरह का लेने का। तो पीएसयू अगर आप इन्वेस्टेड हैं तो पीएसयू में अपना एलोकेशन का ध्यान रखिए, क्योंकि पीएसयू के साथ हमेशा ये डिसएडवांटेज रहता है। इसलिए मैं आपको कह रहा था कि दोस्तों अपना एलोकेशन कभी भी ज़्यादा मत कीजिए, चाहे डेफिनेटली अच्छा बिजनेस मॉडल है। मैं खुद दोस्तों इसमें इन्वेस्टेड हूँ, मेरे पास कई क्वेश्चन आ रहे थे कि क्या आप इसमें इन्वेस्टेड नहीं है। मैं इन्वेस्टेड हूँ, लेकिन दोस्तों मैं इतना ज़्यादा इन्वेस्टेड नहीं हूँ, क्योंकि मैंने अपने काफ़ी सारी प्रॉफिट बुकिंग यहाँ पर कर ली है। और ये आपको दोस्तों जितना मार्केट में आप टाइम बिताएंगे आपको सीखने को मिलेगा कि यहाँ पर जो ये रनअप होते हैं, ये जो बिजनेस मॉडल है, किस प्रकार के यहाँ पर कॉन्स हैं। कॉन्स भी देखना हमको ज़रूरी है दोस्तों। प्रोज हमेशा आप देखेंगे तो आप वहाँ पर फंसने के चांसेस ज़्यादा हैं। कॉन्स भी आप देखिए कॉन्स क्या है, तो कॉन्स देखेंगे तो आप यहाँ पर उस हिसाब से डिसीजन ले पाएंगे मार्केट। और मार्केट दोस्तों एक दो दिन, चार दिन, पाँच दिन, एक साल का गेम नहीं है। यहाँ पर वेल्थ बनेगी तो वेल्थ बनेगी लॉन्ग टर्म में। और ये जो गेम होते हैं मार्केट में, ये आपको IRCTC के केस में क्लियर कट देखने को मिल रहा है। और दोस्तों सेबी को यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए, क्योंकि मुझे लगता है IRCTC में अभी भी यहाँ पर ऑपरेटर ड्रिवन एक्टिविटीज चल रही है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर इसको पंप किया जाता है, टॉप पे यहाँ पर डंप किया जाता है, पूरा सेल ऑफ किया जाता है। उसके बाद आप देखिए फिर से एक बार हैवी बाइंग, और ये जो ये जो हैवी बाइंग निकल के सामने आती है, उसके बाद ये जो डिसीजन आते हैं, कहीं ना कहीं दोस्तों ऑपरेटर इन्वॉल्व है ऐसा मुझे लगता है। तो सेबी को यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन करनी चाहिए। तो फाइनली दोस्तों यहाँ पर अच्छी न्यूज़ है, लेट्स यहाँ पर आगे क्या अपडेट आती है। तो I hope दोस्तों ये जो इन्फॉर्मेशन आपको इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, और ये जो लर्निंग्स है आप दोस्तों ध्यान रखिए लॉन्ग टर्म में बहुत काम आएगी आपके, और आप रैशनल डिसीजन ले पाएंगे और उसमें आप सक्सेस यहाँ पर ज़्यादा जो है ले पाएंगे किसी भी इन्वेस्टमेंट में। तो I hope दोस्तों वीडियो पसंद आए, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, टिल then take care.